Welcome friends, Acharyam पर आपका स्वागत है। दोस्तों, सबसे पहले आपको यहाँ आना होगा thsti की साइट में और यहाँ पे जो इसका करियर वाला सेक्शन है इसमें आना होगा करंट ओपनिंग में। अब आप यहाँ पे देखें, अप्लाई ऑनलाइन के लिए क्लिक किया हुआ है, ये लिंक दी हुई है। तो दोस्तों, आपको जो हम बताने जा रहे हैं उसको आपको ऑनलाइन ही एप्लीकेशन सबमिट करना होगा। तो आपको यहाँ पे जाना होगा अप्लाई ऑनलाइन में। इसके बाद उसका पूरा जो पेज है वो ओपन होगा भरने के लिए। हम बात कर रहे हैं दोस्तों field monitor की, और इसका हम डाउनलोड करके डिटेल्स देखेंगे कि इसमें क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स चाहिए गई हैं। फ्रेंड्स, चैनल पे नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। आइए देखते हैं डिटेल। <clears throat> तो ये 30 अक्टूबर 2023 को ये नोटिफाई किया गया और ये इसका रिक्रूटमेंट नोटिस नंबर यहाँ पे दिया हुआ है। इसका जो सीरियल नंबर फर्स्ट है तो दोस्तों इसमें नहीं हम देखते क्योंकि ये अदर स्टेट के लिए है। यहाँ आप देखें, हम सीधे आते हैं एमपी वाले सेक्शन में। तो field monitor के लिए यहाँ पे दो पोस्ट रखी गई हैं। Name of the state, location UP और एमपी है। प्रोजेक्ट नेम रहेगा diet and biomarker survey in India DABS first. तीस हज़ार रुपये per month consolidated. Upper age limit thirty five year. Post रही कॉन्ट्रेक्चुअल, शुरू में पाँच महीने की होगी, इसके बाद एक्सटेंशन इसमें मिलेगा। लोकेशन यूपी, बिहार और एमपी का है। मिनिमम क्वालिफिकेशन की बात करें तो master degree in pharmacy, public health, life sciences और रिलेटेड डिसिप्लिन जो भी हो आपको यहाँ पे करना होगा। इसमें दोस्तों और आगे देखते हैं, इसमें एसेंशियल क्वालिफिकेशन में master degree pharmacy, public health, life sciences अथवा रिलेटेड सब्जेक्ट में होना चाहिए और साथ में होना चाहिए एक साल का अनुभव research monitoring public health projects में, अथवा ग्रेजुएशन हो pharmacy, public health, life science में और दो साल का अनुभव इसमें चाहा गया है। डिजायरेबल में वही है, एक्सपीरियंस आपका रिसर्च मॉनिटरिंग पब्लिक हेल्थ में होना चाहिए, एमएस ऑफिस का अच्छा नॉलेज होना चाहिए। प्रोफेशन स्किल्स के लिए यहाँ पे दिया हुआ है, आप देख लीजिए। जॉब प्रोफाइल आपको करना क्या होगा, तो यहाँ पे अर्बन और रूरल दोनों जगह आपको जाना होगा और वहाँ पे आपको जो भी काम दिया जाएगा वो करना होगा। एक चीज़ हम आपको यहाँ पे और बताते चलें कि the incumbent will be also paid a fixed travel allowance दो हज़ार रुपये per day to cover the food, local travel and stay cost respective of location and days and of stay. तो यहाँ पे तीस हज़ार रुपये मिलेगा मिलेगा और साथ में दो हज़ार रुपये पर डे के हिसाब से आपको यहाँ पे अलाउंस भी दिया जाएगा। तो अच्छा खासा अमाउंट आपको यहाँ पे मिलने वाला है, आप यहाँ पे कर सकते हैं। लास्ट डेट इसका आठ नवंबर 2023 होगा। एप्लीकेशन जो आप ऑनलाइन सबमिट करेंगे उसको स्क्रूटनाइज किया जाएगा, शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा। इसके बाद ऑनलाइन मोड पे इंटरव्यू लिया जाएगा यदि आप दूर से हैं तो। दोस्तों आपको अप्लाई कैसे करना है मैंने वहाँ पे आपको बता दी। साथ में आपको रखना क्या है, डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत क्या पड़ेगी, तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स हैं। ऑनलाइन एप्लीकेशन ही फॉर्म भरना होगा आपको। और यहाँ पे फ़ीस रखी गई है अनरिजर्व ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए दो सौ छत्तीस रुपये और एससी एसटी वुमन पीडब्ल्यूबीडी के लिए एक सौ अठारह रुपये रखी गई है। तो फ्रेंड्स ये आपका पूरा डिटेल यहाँ पे है। आप अपनी एलिजिबिलिटी, योग्यता, अनुभव के आधार पे फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। मिलते हैं नए नोटिफिकेशन में। आप सबका दिन शुभ हो। धन्यवाद।